मिस्टर इंडियान हेकर यानी की डिलाज भाई यूटूब से कितना कमाते हैं और एक ऐसा मंदिर जहां प्रसाद की तोर पर कुछ और नहीं बलकि मटन बिर्यानी को ही दिया जाता है लेकिन क्यूं मिलेगा सबका जबाब बने लेना वीडियो में एन तक आप में से सभी लोगों ने बाहुबली मोभी तो देखे ही होंगे लेकिन क्या आप जानते हो कि ये एक लोती एसी फ्लीम है जिसे लंडन के रोयल एलबर्ट हॉल में प्ले किया गया था जो कि सच में बहुत बड़ी बात है ये जो इमेज आप देख रहे हो ये चान्द का सबसे एकुरेड इमेज है और सबसे हरानी की बात ये है कि इस इमेज को एक 16 साल के बच्चे ने खिचा था और इस इमेज का साइज 186GB का था जो कि चान्द के सबसे ज़्यादा डिटेल्स फोटो में से एक है वैसे अगर आ हम इस चैनल में एसे ही मज़ेडार वीडियो से लाते रहते हैं नमबर 8 ये है स्मार्ट ब्लेक बोर्ट इसमें आटोमेटिक इरेजर है जो कि आपने आप बोर्ड में लिखेगे चीजों को रब कर देता है और हम आपको बता दे कि रब करने से पहले वो सारे चीजों को देखा होगा लेकिन कि आपने कभी चोकलेट का वाटरफॉल देखा है अगर नहीं तो ये है चोकलेट वाटरफॉल जो कि इस्टेंबूल के चोकलेट म्यूजियम में मुझूद है है ना सच में अमीजिंग नमबर 6 ये है दुनिया का सबसे लंबा ग्लास ब्रिज जो की ब मुझा यहाँ अलस्का में एक टाउन है और इस पूरे टाउन के लोग बस इस बिल्लिंग में रहते हैं और इसलिए क्योंकि यहाँपर साल में कई बार बहुत जादा बार बरब पड़ती है और यहां से बाहर जाना ना मुंकिन हो जाता है इसलिए जैसे कि गोर्सरी स्टोर जीम और इहां तक की इस बिल्लिंग में पूली स्टेशन भी मौजूद है इस मंदिर का नाम है मुन्यांदी स्वामी टेंपल जो की भारत की तामीलाडू में मौजूद है और इस मंदिर की खास बात ये है कि इस मंदिर की परमपरा के अनुसर यहाँ पर कुछ और नहीं बलकि प्रसाद की तोर पर मतन बिडियानी को ही दिया जाता है और इसे कि आप इस मंदिर में एक बार भीजिट करना चाहोगे कॉमेंट की जी इस मेंज को देखकर आपको लग रहा होगा कि यह एक लेर्की की स्टेचू है है ना लेकिन हम आपको बता दे कि यह कोई स्टेचू नहीं बलकि एक रियल लड़की है जिसे स्टेचू जैसा मेकाप करवाया गया है इसकुल की फेंसी डेस कमपीटिशन के लिए है ना सच में इस मेहल को देखो इसे देखकर लग रहा है जैसे की यह कोई इडिटिंग से बनाया गया हो लेकिन असल में इसे साथ टन से भी ज़्यादा वायर का इस्टमाल करके बनाया गया है जो की इटली में मुझूद है नमबर वान मिस्टर इंडियन हेकर चैनल के बरे में आप सब जानते ही होंगे और इस चैनल का ओनर है डिलराज भाई जो की इस वक्त इंडिया के सबसे बड़े एक्सप्रीमेंट यूटूबर है और इनके चैनल पर आज 25 मिलियन से भी ज़्यादा सस्क्राइबर मजूद है जो की सच में बहुत बड़ी बात है तो ऐसे में आपने भी के बर सोचा होगा कि ये यूटूब से कितने रुपय कमाते हैं तो हम अबको बता दे एक एक्सप्रीमेंट चैनल की सीटी आर को डेक कर और उनके व्यूज को केलकुलेट करके हम ये बता सकते हैं कि ये मन्थली 70 से 80 लाख रुपया तक कमाते हैं और ये तो बस सिर्फ एड तक देखी लिया है तो जाहिर सी बात है आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर हाँ तो इस वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा सेर कीजिए ताकि सभी को पता चले कि आप किस तरह की वीडियो देखना पसंद करते हो और साथी चैनल को सस्क्राइब करना मत भूलना